दमदार नतीजों के आधार पर कैश स्पेस में मैंने स्टॉक चुना है एसजीएस एंटरप्राइजेस का। साथ ही हिंडाल्को और तमाम मेटल स्पेस आज हो सकता है कमजोरी दिखाते हुए नजर आए। यूएस का मेटल इंडेक्स करीबन चार परसेंट तक लुढ़कता हुआ नजर आया है, तो हिंडाल्को के फ्यूचर्स में बिकवाली करिए। साथ ही एसबीआई, इसका भी पुट ऑप्शन आप खरीद कर चल सकते हैं। ऑलमोस्ट डे लो पर जाकर बंद होता हुआ दिखा था कल। टेक्नोपिक में हीरो मोटोकॉर्प में बिकवाली करिए, अनुमान से कमजोर जुलाई ऑटो बिक्री आंकड़े आते हुए दिखे इनके। साथ ही डाबर सात सौ बीस रुपए का टारगेट्स अगले एक साल में देखने को मिल सकता है। और भारती एयरटेल भी निवेश के लिए लिहाज से बढ़िया लग रहा है। दमदार आंकड़ों में खबरों के लिहाज से इक्सिगो रहेगा फोकस में। साथ ही माई चॉइस कैटेगरी में जीएसपीएल, गोदरेज प्रॉपर्टीज और सीमेंस में करिए बिकवाली। और इन सब में आज के लिए मेरा बेस्ट पिक बन रहा है डाबर। यहाँ पर आप खरीदारी कर कर चल सकते हैं। लंबी अवधि के लिए एक अच्छा डिफेंसिव कंपनी है। सात सौ बीस रुपए के टारगेट्स के लिए यहाँ पर खरीदारी करिए।
दमदार नतीजों के चलते जीएचएल टेक्सटाइल्स में आज आप खरीदारी करके चल सकते हैं। काफ़ी स्ट्रॉन्ग नतीजे यहाँ पे आते हुए दिखे थे। फ्यूचर्स की कैटेगरी में आपको बिकवाली करनी है। आईटीसी में कमजोर नतीजे यहाँ पर देखने को मिले। ऑप्शंस में बाय करना है पुट ऑप्शन कैनरा बैंक का टेक्निकली काफ़ी कमजोर ये काउंटर देखने को मिला है। टेक्निकली पसंद आ रहा है रोजारी बायोटेक, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। रेस्टोरेंट ब्रांड एशिया निवेश के तौर पर जोमेटो में आप निवेश करके चल सकते हैं। छः महीने के ड्यूरेशन में टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक के लक्ष्य यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। खबरों के चलते सूरत एस्टेट पे आज फोकस रहेगा। दमदार नतीजे यहाँ पर आते हुए दिखे। टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है नज़ारा टेक, लेकिन आयशा मोटर्स के मंथली आंकड़े अनुमान से कमज़ोर है, तो यहाँ पर बिकवाली करके चलेंगे और खरीदना है इन्फोसिस, क्योंकि कर्नाटका जीएसटी विभाग ने फिर से जो नोटिस है वो वापस ले लिया। इन सब में मेरा कन्विक्शन आज बिकवाली वाले स्टॉक पर ही है। कैनरा बैंक में कमजोरी देखने को मिल सकते हैं, पुट ऑप्शन यहाँ पे खरीद के आप चल सकते हैं।